गुड इवनिंग एंड जय हिंद बच्चों। बच्चों काफ़ी आप लोग की डिमांड आ रही थी कि सर सेट क्या है, मैट क्या है। मैं बार बार मैसेज कर रहा हूँ कि आप प्लेलिस्ट में जाकर देख लीजिए, लेकिन आप कोशिश नहीं कर रहे हैं। मुझे लग रहा है ठीक है चलिए एक वीडियो बना देता हूँ। और आज का वीडियो इसलिए भी इम्पॉर्टेंट है कि मैं आज आपको ये भी साथ में बताऊँगा कि जो पेपर को कैसे सॉल्व करना चाहिए, उसका क्या है तरीका क्या है, और आपको OMR जो ये उत्तर प्रदेश की है या किसी और अन्य राज्य की है, ठीक है, जिसमें गोला बनाते हैं, तो इन दोनों तरीकों को मैं बता, बताने जा रहा हूँ। अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग तरीके से बच्चों है, क्योंकि ये सभी बच्चे कई राज्यों के देखते हैं। और ख़ासकर ये देखिए अभी जो पेपर है वो मेरे सामने ये उत्तर प्रदेश का ही है, तो मध्य प्रदेश के भी बच्चे पूछते हैं या राजस्थान के या गुजरात के भी कि सर क्या सिलेबस हमारा सेम है। हाँ बच्चों एकदम सेम है, सभी बच्चे ध्यान से सुने, चाहे आप जिस भी स्टेट के हों, ठीक है, जिस भी स्टेट के हों, चाहे आप मध्य प्रदेश के हों, चाहे आप उड़ीसा के हों, चाहे आप हरियाणा के हों, ठीक है, चाहे आप गुजरात के हों, सभी जगह का सिलेबस जो है सेम है बच्चों। अब कई बच्चों ने पूछा सर ये सैट क्या है, ठीक है, कई बार मैं पूछता हूँ सैट, ठीक है, कई बार मैं बोलता हूँ मैट, ठीक है, तो सवाल कितने आते हैं, क्या-क्या है, ये मैं पूरी डिटेल आज आपको बताने जा रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए अभी मैं सर के ही बुक से कई चीज़ें मैं बताता हूँ, विनोद सर की बुक से, तो इसके इसी के ज़रिए मैं सोचा बता दूँ आपको आज, ठीक है। तो आइए सिलेबस पे सबसे पहले आते हैं, ठीक है। ये सिलेबस है देखिए बच्चों, इसमें आपके सामने यहाँ लिखा हुआ है सामान्य मानसिक योग्यता। सामान्य मानसिक योग्यता को बच्चों बोलते हैं MAT, M A T MAT, mental ability test, ठीक है। कई बच्चों का था कि ठीक है मेंटल एबिलिटी टेस्ट हिंदी में कहेंगे समान मानसिक योग्यता, तो इसमें आता क्या क्या है देखिए, सादृश्यता परीक्षण, वर्गीकरण, एक समान समूह, दिशा संबंधी, कोडिंग डिकोडिंग, रिक्त पद भरना, आंकिक श्रृंखला, लुप्त पदों को ज्ञात करना, गणितीय संक्रियाएं, संबंध, कई काफ़ी कुछ चीज़ें आप पढ़ लीजिएगा। अब कई बच्चे इसमें समझ ही नहीं पाएंगे भाई है क्या। अब देखिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैंने अपने चैनल के प्लेलिस्ट अलग-अलग बना दिए बच्चों, मैट का अलग बना दिया। अब देखिए जो मैट के हैं, मैट के कुल 90 प्रश्न, 50% यही पार्ट कवर होता है बच्चों, 90 प्रश्न इसी के आएंगे, 90 प्रश्न सेट के आएंगे। तो देखिए ये पार्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो इसलिए तो देखिए मैंने कई मॉडल पेपर ऐसे बनाए हैं, लेकिन मुझे लगा कि जब तक आप चीज़ों को समझेंगे नहीं तब तक आप करेंगे कैसे। तो मैंने क्या किया, एक एक चैप्टर को समझा के उसके प्रश्न आपको समझा दिए। ये कहाँ तक किया है मैंने, ये किया है आपका आ, ये लुप्त पदों को ज्ञात करना, चैप्टर 8 तक मैंने कर दिया है, ठीक है। तो जिन बच्चों ने नहीं देखा है इसको अभी देख लीजिए, ठीक है। और देखना कैसे, ये नहीं कि जैसे फिल्म देख रहे हैं वैसा देखना, आपको क्या करना है, एक कॉपी बनानी है, कॉपी बना करके एक एक चीज़ को नोट करके समझ के चलना है। किताब बेशक आपके पास हो, क्योंकि बच्चों पढ़ाते समय टीचर कई चीज़ें ऐसी मौके पे बता देता है जो चीज़ें किताब में भी देनी होती, क्योंकि किताब अगर इतनी चीज़ें अगर डालने लगे किताब बहुत मोटी हो जाएगी बच्चों, ठीक है। ये है कि इतनी चीज़ें किताब में ज़रूर हैं कि आपका काम इससे हो जाएगा और आप अच्छे नंबरों से 180 में से 180 ला सकते हैं, इतना है बच्चों दम, ठीक है। तभी देखिए ये चैप्टर्स बाकी हैं, ये चैप्टर्स को मैं ज़रूर एग्ज़ाम के पहले आपका कंप्लीट करा दूंगा, ठीक है। कई बच्चे सोच रहे होंगे, देखिए मैं सीरीज़ वाइज चल रहा हूँ, कई जैसे मैं विज्ञान के वीडियोस, अब देखिए यहाँ से सेट स्टार्ट हुआ, SAT SAT, scholastic aptitude test, ठीक है बच्चों। तो ये सेट स्टार्ट हो रहा है यहाँ से। तो सेट में क्या क्या आता है, विज्ञान के या साइंस के 35 प्रश्न, 35 क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। अब इसका भी मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करा रहा हूँ। एक एक चैप्टर को पढ़ाना बच्चों बहुत मुश्किल है। मैट का मैं पढ़ा रहा हूँ, क्यों मैट? क्योंकि 50% मैट कवर कर रहा है, 90 नंबर तो इसी के हैं। अगर आप 90 में से 70-80 ले आए तो आपका बहुत ज़्यादा काम हो जाएगा। बच्चों देखिए फिर सामाजिक विज्ञान है। सामाजिक विज्ञान में क्या क्या आता है, प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन भारत, अभी मैंने वीडियोस का डाला है, आधुनिक भारत है, फिर नागरिक जीवन है, ठीक है। नागरिक जीवन वही सिविक्स हो गया। इसके बाद ये परीक्षा उपयोगी प्रश्न सर ने दिए हैं और साथ में फिर ये ज्योग्राफी या भूगोल के चैप्टर्स हैं बच्चों। तो कुछ चीज़ें मैंने पढ़ाई हुई हैं, इसमें दो टॉपिक पढ़ाए हुए हैं। अगर समय मिलेगा तो मैं पूरा ही पढ़ा दूंगा, ये भी ध्यान रखिएगा। समय मिलने पे मैं पूरी चीज़ें पढ़ा सकता हूँ, बस समय की बात है। और आपको पता है हर एक वीडियो में मैंने बताया भी है कि मैं गवर्नमेंट टीचर हूँ, सरकारी अध्यापक हूँ, और ये सब चीज़ें बच्चों आपके लिए फ्री में डालता हूँ। और आपने देखा होगा, ध्यान दिया होगा, किसी भी वीडियो में मैं आपको लाइक और सब्सक्राइब के लिए नहीं बोलता हूँ। ये आप लोग का प्यार है कि जो आप लोग मुझे पसंद कर रहे हैं, मेरे वीडियोस को पसंद कर रहे हैं, अपने दोस्तों को शेयर कर रहे हैं। मैं ज़रूर ऐसे बच्चों को शेयर करने के लिए कहता हूँ जिनको पता ही नहीं है और जो काफ़ी गरीब हैं और जिनके पास कोई कोचिंग की सुविधा नहीं है। बच्चों शहर में जो बच्चे रह रहे हैं उनको तो सुविधा है, लेकिन जो दूर दराज के गाँव के एरिया में उनको सुविधा नहीं, तो उनको ज़रूर आप बताया कीजिए, ठीक है। अब देखिए इसके सामाजिक अध्ययन के 35 प्रश्न और गणित के आते 20 प्रश्न। गणित में किस किस टॉपिक से रिलेटेड आएंगे आपके, संख्या पद्धति, प्रतिशत, अनुपात, समानुपात, वर्गमूल, घनमूल। ये देखिए काफ़ी टॉपिक्स मैंने ऑलरेडी इतने ज़्यादा वीडियोस बनाए हुए हैं और मैंने सॉल्व पेपर भी किया हुआ है। एक और चीज़ है, कई बच्चे बोलते हैं सर ये लेवल जो गणित का है वो समझ में नहीं यार। बच्चों मैं समझ सकता हूँ, कोरोना काल था तो इस वजह से कई बच्चों की पढ़ाई बाधित हो गई, समझ नहीं पाए। अगर आपको दिक्कत आ रही है तो बच्चों मैं नवोदय विद्यालय प्रवेश परीक्षा और विद्या ज्ञान की भी परीक्षा की तैयारी कराता हूँ। अपने स्कूल से मैंने बच्चों को सफल भी किया, उनके इंटरव्यूज़ भी मैंने डाले हुए हैं। तो नवोदय की जो गणित है वो बेसिक गणित है, अगर आप उसको सीख लेते हैं, कॉपी बना के नोट कर लेते हैं तो आपकी कई चीज़ें तैयार हो जाएंगी बच्चों। बाकी ये सब चीज़ें प्रैक्टिस सेट हैं, ठीक है। अब आइए कि सावधानी क्या बरतनी है एग्जाम देते समय।
ठीक है, ये सब चीज़ें मैंने समझा दी। मैट सेट अब आपको क्लियर हो गया, ठीक है। अब OMR पे आते हैं। एक OMR का वीडियो मैंने अलग से बनाया हुआ है, तो ज़्यादा समय नहीं वेस्ट करूँगा। ये देखिए, केंद्र का नाम, अभ्यर्थी का नाम, पिता का नाम, ये सब चीज़ें हैं। State code, year, centre code, जब आपको एडमिट कार्ड मिलेगा ये सब चीज़ें आपको ऑलरेडी मिल जाएंगी, तो उसके जरिए भरना है। अब आइए इसको भरना कैसे है, आपको परीक्षा कैसे देनी है। ये देखिए एक्चुअल पेपर है आपके 2022 का, ठीक है। इसके कई क्वेश्चंस को मैंने हल कराया हुआ है, ठीक है। और ये देखिए मैट का है, तो आपको हल कैसे करना है, जो आपका सबसे फेवरेट हो बच्चों, ये नहीं बोलूँगा आप एक नंबर से शुरू करो। आपको लगता है कि नहीं नहीं हम सबसे अच्छा हमारा विज्ञान है, तो विज्ञान से शुरू कीजिए। सेट में चले जाइए, देखिए सेट वाला पार्ट है, स्कॉलरिस्टिक एप्टीट्यूड टेस्ट या शैक्षिक अभिरुचि परीक्षण में चले जाइए। तो यहाँ से देखिए कुल देखिए दिया है ना, फुल मार्क्स 90 और 90 प्रश्न भी हैं और डेढ़ घंटे का समय है, ठीक है। कई बच्चे पूछते हैं एक ही साथ, हाँ एक ही साथ देना, एक ही बार पेपर है। देखिए विज्ञान, तो आप विज्ञान हल कर लीजिए, या अगर आपको सामाजिक अध्ययन पता है, अच्छा लगता है, तो आप सामाजिक अध्ययन को हल कर लीजिए। ये सभी क्वेश्चंस मैंने सॉल्व करके अच्छे से समझाए। मैं सामाजिक अध्ययन कर दिया। किसी कोई बच्चा बोलता है नहीं सर गणित हमको बहुत पसंद है, तो हम गणित करेंगे, गणित कर लीजिए। लेकिन एक बच्चों ध्यान दीजिएगा, गणित में कोई कोई सवाल ऐसे होते हैं आपको आते बेशक रहते हैं, लेकिन वो बहुत लंबा समय लेते हैं। उस सवाल को आप गोला बना के आगे बढ़ जाइए, फिर लौट के आइए, फिर हल कीजिए। इस तरीके से आपको हल करना। अब देखिए हल कैसे करना, मान लीजिए आपने सामाजिक विज्ञान लिया, ठीक है, तो आप क्या करेंगे, सेम पेपर आने वाला, सेम पैटर्न है बच्चों, ध्यान रखिएगा। आपने मान लीजिए 126 से 134 तक कर लिया, फिर आप या तो देखिए यही करिए, जितना आपने किया उतना आप नंबर लिख दीजिए। इसमें नंबर लिखना है बच्चों, गोला वाला नहीं है आपका। ये है 126 का 1। तो आपको करना क्या है बच्चों, आपने मान लीजिए टिक लगा लिया इसमें 126 का 1, तो आप वन एक 126 पे आइए, 126 पे आइए, ठीक है। आपको थोड़ा हल्का दिख रहा होगा क्योंकि ये मैंने जिरोक्स कराया हुआ है। तो 126 का 1 यहाँ लिख लिया हमने, ठीक है। इसके बाद क्या है, 127 का 2, 127 का 2। इसी तरह से अगर आप किसी अन्य राज्य के बच्चे हैं और आपका मान लीजिए कि आपको गोला भरना है, तो आप कैसे गोला भरेंगे, 1 का मान लीजिए डी यहाँ उत्तर है, गोला भर लिए, ठीक है। बस यही अंतर है बच्चों, जहाँ OMR में गोला भरने वाले लिखने वाले, 2 का बी है, मान लीजिए 2 का बी हो गया, ठीक है। तो इस तरह से गोला भर के बस आपको करना है। और तरीका क्या है ये बच्चों कभी मत कीजिएगा कि हम पूरा पेपर हल करेंगे इसके बाद हम करेंगे। आखिरी में बच्चों कभी-कभी जल्दबाजी में गलती हो जाती है और छूट जाता है। और इसमें कहा गया है कि ये जो नंबर लिखेंगे ये टच नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए आपको पता चल गया इतने आपने भर लिए, ठीक है, आपका सामाजिक अध्ययन हो गया। अब आपका मन किया कि हम मैट का करेंगे, ठीक है। तो करना क्या है, अब जो नहीं आ रहा है, मान लीजिए आपको पहला ही नहीं आया, देख लिए नहीं भाई नहीं आ रहा है, समय नहीं गंवाना है इसमें, तो आप क्या करेंगे, या तो छोड़ के चलिए, गोला बना के चलिए, वापस आके करिए, नहीं तो तुक्का मारना है तुक्का मार दिए भाई, ठीक है, पहला काम तीसरा ही तुक्का मार दे रहे हैं, ठीक है। इस तरह से आपको सवालों को हल करते चलना है, ठीक है। और ज़रूर पेपर को साथ में रखिएगा और टिक भी लगा लीजिएगा, क्योंकि जब आप आएंगे तो आपको कॉन्फिडेंस रहेगा कि भाई हमने जो इतनी मेहनत की इतने महीनों से, उसका क्या रिजल्ट है आपको, क्योंकि जैसे एग्ज़ाम होगा आपका उस ठीक ठीक उसके दो तीन घंटे बाद मैं आपको पूरे आंसर्स बता दूंगा बच्चों, ठीक है। तो इस तरह से आपको पेपर को हल करना है और ध्यान देना है कि रोल नंबर लिखते समय या कुछ भी करते समय कोई गलती ना हो, ठीक है। काले पेन या नीले पेन का इस्तेमाल करना है। का, ये डिटेल वीडियोस काफ़ी मैंने और बनाए हुए हैं, आपसे रिक्वेस्ट करेंगे आप जाकर उसमें देख लीजिएगा बच्चों, ठीक है। ये थी इंपॉर्टेंट अपडेट जो मैं आपको बताना चाह रहा था और कई बच्चों को ज़रूरत थी इस Video की, ठीक है। Thank you, thank you very much.